कि आध की प्रव्लम है आध की प्रवलम है अधिकाना आज़े बाहर आज़ा आज़ा जो हलो कि से आध तो ठीक है तुमारा सब्सक्राइब लिख लेते हैं स्कूल भी जाते होगे कौन सी ख्लास न पड़ते हो आध में काहा गॉपर्मेंट स्कुल में तो कैसे पैदल जाते हो, कोई दिक्कत तो नहीं होती है, मतलब दिक्कत होती है चलने मेरिया, तो क्या आपको वो वीलचेयर, वीलचेयर मिलती है तो फैदा होगा, वीलचेयर पेट के जड़े हो, वीलचेयर जानते हो, साइकिल, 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 साइक यहां नहीं पढ़ दा किसका बच्चा है आप आजो आप आजो आप यहां पर कितने दिंशह है यह इसको कि यह कर दिखा नहीं होता है इसको स्कूल कर नहीं बेजरे यह पुश रहा हो में यह तो जा सकता है एक पर यहां पर पर यहां पर आई पर यहां पर आई नहीं है पर दोस्त बहुत मदद करते हैं आपको पता नहीं है मैं को याद है नरेला में 15 साल पुराणी बाद है पट्री पट्री की उसके रीजा चार पईये लगे या दो तीनी पईये लगे दे उस पर एक बच्चा बैठता था और दूसरा बच्चा उसको कम से कब दो किलो मीटर से खीच के अब जाएगा तो इसका कोई दोस्त है वो बैग ले जाएगा इसका इसका इसकोल पे छोड़ दे बैग इसका इस तरीके की सुभीदा वही बात है निपर दुबारा दाखने लेगा कि नहीं लेगा ने लेगा ना आप जाना एडिशन फोर्म बढ़ना और कोई दिक्कत हो स दोनी लेगा इसनी तो आए है तो कितने जेर साल दो साल से बैठा वाई है अब जब से लोगड़न इसकोल बंदेना और तीन साल नहीं तो वहां गाव में कौन सी क्लास तक पढ़ना था यह यह आठी में पढ़ना तो इसको करण नाइन सिमें दाखना पर रहाए तो इसको क